Hello friends, welcome back to my channel Infra Skill Hub. तो आज जो मैं आपको एक सॉफ्टवेयर सिखाने जा रहा हूँ वो है हमारा sketchup, जिसमें हम थ्री डी डिज़ाइन करते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही हम लोग sketchup इंस्टॉल कर लेते हैं तो हमारे पास देखिए तीन चीज़ें आती हैं यहाँ पे, लेआउट, sketchup और स्टाइल बिल्डर। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले sketchup को क्या है ओपन कर लेंगे इसको। तो देखिए जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमारा कुछ ऐसा लिखा आता है, जिसमें यहाँ पे दे रखा है हमें architectural inches, simple inches, simple metres, millimetre, centimetres, ठीक है। तो इनमें क्या है, जिसमें भी हमें काम करना होता है जिस यूनिट में, हम उस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे हमें आर्किटेक्चरल इंचेस में काम करना है तो हम इस पर क्या है क्लिक कर देंगे। तो देखिए जैसे ही हमारा sketchup खुल जाता है तो ये क्या है, ये मैंने एक्सटेंशन इंस्टॉल कर रखे हैं इसलिए इतना सारा आ रहा है यहाँ पे। लेकिन आप जब sketchup को इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे इतनी सारी चीज़ें नहीं आएंगी, बस थोड़ी बहुत चीज़ें ही आएंगी यहाँ पे, ठीक है। तो उसके सबसे पहले आप क्या करना है, यहाँ पे जाना एडिट में, व्यू सॉरी व्यू में, यहाँ पे टूल्स बार में जाना और यहाँ पे देखिए यहाँ पे जैसे आप जाएंगे तो ये लार्ज टूल सेट आपका यहाँ पे क्लिक नहीं होगा, ये इसको टिक कर लेंगे आप तो देखिए ये चीज़ें आ जाएंगी यहाँ पे, और इन्हीं चीज़ों से हम क्या है यूज़ करेंगे और यहाँ से फिर हम कर देंगे यहाँ पे क्लोज। तो अब देखिए ये चीज़ें आ चुकी हैं और यही चीज़ें जो है हमारी यहाँ पे आती हैं जब आप इंस्टॉल करते हैं sketchup को। तो सबसे पहले क्या है, मेरे टूल्स हैं जितने भी, इनको मैं आप करके एक एक टूल समझाऊंगा। तो आपको पहले ऐसे दिखा दूं एक बार, जैसे हम लोग sketchup जो है इसको ओपन करते हैं तो कुछ ऐसी हमारी स्क्रीन आती है। तो ये हमारी ग्रीन एक्सिस, ये हमारी रेड एक्सिस और ये हमारी ब्लू एक्सिस, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले मैं आपको लाइन से सिखाऊंगा यूज़ करना, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ये हमें आगे ज़रूरत पड़ेंगी। सबसे पहले हम बेसिक से समझते हैं पेंसिल। तो देखिए लाइन है जो चल रहा है, आपको जैसे लाइन बनानी है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस पर क्लिक करेंगे लाइन पे, या फिर हम टाइप कर देंगे यहाँ से एल, तो हमारी क्या पेंसिल आ जाएगी ये, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, कुछ ऐसे जूम करेंगे इसको और फिर हम एक पॉइंट पे क्लिक करेंगे और जितनी लंबी लाइन चाहिए हो हमें उतनी ही लंबी लाइन हम ले लेंगे। और यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे लेंथ लिखी आ रही है, तो आप क्या है जितनी लंबी लाइन चाहिए, या तो आप इस तरीके से ऐसे आगे करते चलिए और यहाँ पे लेंथ पे देखते चलिए, या फिर आप सिंपली टाइप कर दीजिए यहाँ पे चाहे टेन फीट चाहिए हमको, हम टेन और फीट और एंटर, तो ये हमारी जो लाइन है ये टेन फीट पे आ जाएगी। अभी आपने एक चीज़ गौर की होगी कि अभी तो देखिए ब्लैक वगैरह कलर की आ रही है, आप देखिए ये आ चुकी है हमारी रेड कलर की। तो इसका मतलब है जो हमारी ये लाइन जो है वो इसके क्या है पैरेलल है एकदम। और अगर मैं इस तरीके से ले जाऊँ, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ से इस तरीके से ले जाऊँ, देखिए ग्रीन आ चुकी है हमारी एक्सिस के जो है ये वाली लाइन पैरेलल है। ऐसी अगर ब्लू लाइन से बनाना हो तो हम क्या करेंगे, कुछ इस तरीके से अब ये हमारी क्या है, इस ब्लू लाइन के पैरेलल है ये वाली हमारी लाइन। तो ऐसा कुछ होता है इसमें, ठीक है। दूसरा आपको व्हील तो पता ही होगा, जैसे व्हील्स, व्हील से हम लोग क्या है जूम और जूम आउट कर लेते हैं। प्लस अगर हम लोग व्हील दबा के रखेंगे और फिर कुछ इस तरीके से मूव करेंगे तो देखिए ऐसे रोटेट होगा। और वहीं अगर हम लोग शिफ्ट प्रेस कर लेते हैं और फिर व्हील दबाते हैं तो ये कुछ इस तरीके से मूव होगा। तो ये हमारा बेसिक था पूरा। अब देखिए लाइन वाला टूल लिया, अब हम चाहते हैं वापस से हमारे सिलेक्शन टूल पे आ जाए, तो उसके लिए या तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्शन टूल पे क्लिक करते हैं या फिर हम लोग स्पेस बार दबा देंगे तो अपने आप ऑटोमेटिकली ये हमारा जो है सिलेक्शन टूल पे आ जाएगा। तो ये था हमारा लाइन का, ठीक है। एक और बताता हूँ मैं आपको, एल फॉर लाइन लिया हमने, उस पर क्लिक किया। अगर ब्लैक वगैरह पे कहीं जा रहे हैं तो मतलब ये किसी के भी किसी भी एक्सिस के पैरेलल नहीं है जो हमें गिवन है यहाँ पे एक्सिस। तो अब देखिए कहीं भी जाइए, अब जैसे अब मैं पैरेलल ले लिया है तो देखिए रेड आ चुकी है और इस तरफ इस तरफ ऐसे करके जाएंगे तो अब ये ब्लू आ चुकी है, मतलब ये है ब्लू एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। और अगर हमें ग्रीन चाहिए तो देखिए ये आ चुका है हमारा ग्रीन के पैरेलल। तो यहाँ पे हमारी लेंथ दिखाई जाती है, आप यहाँ से ऑटोमेटिक भी यहाँ पे क्लिक किया और जितना चाहिए आपको टेन फीट और एंटर, तो ये हमारी आ चुकी है टेन फीट की लाइन। अब हम स्पेस दबा देंगे तो हम जाएंगे सिलेक्शन टूल पे वापस। अब जो हमारा जो नेक्स्ट आता है वो है फ्री हैंड टूल, ठीक है। इसमें जैसे नाम से पता चल रहा है आपको फ्री हैंड मतलब आपने फ्री हैंड वाला टूल ले लिया, अब इस पर क्लिक करेंगे और जो आपके मन में है आप वो उसको बना देंगे यहाँ से कुछ इस तरीके से, कुछ भी जो आप बनाना चाहें यहाँ से फ्री हैंड टूल से आप बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से कुछ भी जो बनाना चाहें आप बना सकते हैं। अब वापस से आपको अगर सिलेक्शन टूल पे जाना तो हम क्या कर देंगे, स्पेस, स्पेस जैसे ही कर देंगे तो हमारा ये सिलेक्शन टूल पे चले जाएगा। अब जिसमें नेक्स्ट जो आता है हमारा हमारा नेक्स्ट आता है यहाँ पे RECTANGLE। अब RECTANGLE के लिए या तो ये प्रेस कर दीजिए या फिर कर दीजिए आप आर। आर जैसे ही प्रेस करेंगे तो देखिए एक पॉइंट ले लेंगे हम पहले, उसके बाद फिर हमें यहाँ पे डायमेंशंस पूछ रहा है, या तो आप ऐसे ही कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे मैनुअली टाइप कर सकते हैं। तो जैसे हमें चाहिए टेन फीट, ठीक है, टेन फीट कॉमा और हमें चाहिए फिफ्टीन फीट और फिर एंटर। तो देखिए हमारा ten feet by fifteen feet का ये बन चुका है ये, ठीक है। इस तरीके से देखिए कुछ, ठीक है, टेन फीट का और यहाँ पे हमारा फिफ्टीन फीट का, ठीक है। तो वापस से देखता हूँ, RECTANGLE आर फॉर RECTANGLE, यहाँ पे क्लिक किया। सबसे पहले हम हॉरिजॉन्टल की जो है डायमेंशंस डालते हैं। तो सबसे पहले जैसे हमने कर दिया ट्वेंटी फीट, फिर कॉमा लिया हमने और फिर डाल दिया हमने टेन फीट और एंटर। तो देखिए twenty feet by ten feet का हमारा ये बन चुका है। देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है, ट्वेंटी फीट और ये है टेन फीट। ये है हमारा, हमने टेप से मेजर किया है, इसको भी मैं आपको आगे टूल को सिखाऊंगा, ठीक है। अब जो नेक्स्ट जो हमारा आता है इसमें आता है रोटेटेड RECTANGLE।
रोटेटेड RACTANGLE में क्या होता है, अगर हमें अभी तो देखिए ये एकदम प्लेन पे बना है, अगर हम रोटेट करके बनाना चाहते हैं तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने इधर क्लिक किया, फिर हमने एक इधर क्लिक कर दिया और अब देखिए जैसे देखिए रोटेट हो रहा है ये RACTANGLE हमारा, देखिए कुछ इस तरीके से जितना रोटेट करके बनाना चाहे हम बना सकते हैं इसको, ऐसे बनाना चाहें। देखिए हमने क्या है ये ब्लू लाइन के पैरेलल बना चुका है RACTANGLE हमारा। वापस से दिखाता हूँ मैं आपको, कुछ इस तरीके से हमने लिया, फिर इधर क्लिक करेंगे जितना चाहिए हमें और फिर जितना आगे तक चाहिए इस तरीके से कुछ ये रोटेटेड RACTANGLE हमारा काम करता है। अब वापस से सिलेक्शन टूल में जाने के लिए हम क्या कर देंगे, स्पेस बार को दबा देंगे। अब जो नेक्स्ट जो हमारा आता है ये आता है सर्कल। सर्कल में क्या होता है, देखिए हमने सर्कल लिया, अब क्या है सबसे पहले देखिए यहाँ पे साइड्स पूछ रहा है, अगर हम ये साइड्स में थ्री लिख देते हैं और एंटर कर देते हैं तो अब हमारा क्या आ चुका है ट्रायंगल। तो क्लिक करें और जितना ट्रायंगल आप बनाना चाहते हैं उतना आप बना सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ठीक है। स्पेस दबाएँगे सिलेक्शन टूल पे जाने के लिए, सी फोर सर्कल। अब वापस से क्या, अब हमें साइड्स चाहिए, हमने कर दी फिफ्टी साइड्स, तो देखिए अब ये सर्कल आ चुका है। अगर आप कर देते टेन साइड तो देखिए अभी प्रॉपर सर्कल नहीं आ रहा है यहाँ पे, या फिफ्टीन कर देते तो भी प्रॉपर सर्कल नहीं है। देखिए ये देखिए कुछ इस तरीके से आ रही है, तो ये प्रॉपर सर्कल नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे साइड्स थोड़ी ज़्यादा ले लेंगे फिफ्टी। अब देखिए जैसे फिफ्टी मैंने लिखा, यहाँ पे फिफ्टी लिखा नहीं आ रहा, तो हम क्या करेंगे इस, इस केस में हम ये जो साइड्स है उस पर एक बार क्लिक कर देंगे, फिर लिखेंगे यहाँ पे फिफ्टी, यहाँ से एक बार क्लिक करके और यहाँ लिख दिए फिफ्टी और फिर एंटर। तो अभी देखिए अब ये काफ़ी हद तक सही आ रहा है, आएगा ये सर्कल, देखिए एकदम परफेक्ट शेप आई है सर्कल की यहाँ पे, देखिए इस तरीके से, ठीक है। सर्कल लिया हमने, इधर क्लिक किया, रेडियस जितना चाहिए हो हमने उतना ले दिया फाइव फीट और एंटर। तो हमारा हम ये आ चुका है फाइव फीट का रेडियस का सर्कल, ठीक है। दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए टेन फीट इसका डायमीटर आ रहा है, मतलब फाइव फीट का रेडियस लिया हमने। अब जो नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है हमारा ये देखिए पॉलीगॉन, ये तो आपको नाम से पता चल रहा होगा पॉलीगॉन है ये, ठीक है। साइड सिक्स है, इधर क्लिक करेंगे, फिर आपको जितना रेडियस चाहिए हो उतना हम लोग इसे टाइप कर देंगे, जैसे हमें चाहिए फिफ्टी रेडियस, और फिफ्टी रेडियस का ये बन चुका है हमारा, ठीक है। तो अब ये हमारा बन चुका है एक। अब जो नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है हमारा आर्क, इसको डिलीट कर देता हूँ मैं। अब आर्क में क्या है, देखिए आर्क में लिख रखा है यहाँ पे draw arcs from centre and two points. तो इसमें क्या होगा, हमने आर्क लिया, एक पॉइंट यहाँ क्लिक किया और एक पॉइंट यहाँ क्लिक किया। अब जैसे ही हम आगे मूव करेंगे तो देखिए जितना आर्क आप बनाना चाहें उतना आर्क बना सकते हैं इस तरह से, कुछ ऐसे, जितना आप आर्क बनाना चाहें उतना आप इसमें आर्क बना देंगे, ठीक है। तो अब ये देखिए हमारा ये आर्क बन चुका है।
ठीक है। अब जो नेक्स्ट जो आता है, हम पहले सर्कल बना लेते हैं एक, जिसमें हमने साइड्स ले ली सौ, और इस तरीके से हमने एक सर्कल बना लिया। तो रेक्टेंग एक RACTANGLE और बना लेते हैं हम लोग यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब जो नेक्स्ट जो हमारा है ये है टू पॉइंट्स आर्क। इसमें क्या करेंगे हम लोग, देखिए एक पॉइंट जैसे हमने यहाँ ले लिया और एक पॉइंट हमने ले लिया यहाँ पे। मैनुअली अपने हिसाब से इसको क्या है एडजस्ट करेंगे, इसको जितना हमें आर्क चाहिए, और वहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो अब देखिए ये हमारा प्लेन अलग है, ये प्लेन अलग है, ठीक है। किसी भी टूल से अगर आपको सिलेक्शन टूल में जाना है तो सिंपली हम स्पेस दबा देंगे, तो किसी भी टूल से आप चाहे कोई भी टूल ले लें, उसके बाद जैसे ही आप स्पेस दबाएंगे अपने आप ही वो क्या सिलेक्शन टूल में चला जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा ये टू पॉइंट आर्क। नेक्स्ट जो हमारा आता है वो आता है हमारा थ्री पॉइंट आर्क। अब इसमें देखिए क्या लिख रखा है, draw arcs through three points on the arc circumference, ठीक है। उसमें क्या करते हैं आप देखिए, हमने ले लिया, अब ये वाला आर्क ले लिया हमने, ठीक है। अब इसमें क्या किया हमने, एक तो इधर क्लिक किया, एक हमने किया इधर क्लिक, ठीक है। अब क्या है, हम एक जहां और क्लिक करेंगे वहां पे ये पूरा क्या है, ये आर्क बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो देखिए ये पूरा ही आर्क बन चुका है, ठीक है। इस तरीके से क्या एक और सर्कल बना के दिखाता हूँ आपको, एक और एग्जाम्पल लेके। कुछ इस तरीके से हमने ये लिया, उसके बाद हमने ये वाला आर्क लिया, बीच वाले पॉइंट से करते हैं, पहले यहाँ पे लिया, यहाँ पे लिया, और फिर कुछ इस तरीके से, इस तरीके से आपको इधर आर्क बनाना हो, ठीक है। इसमें क्या करेंगे हम लोग, थ्री पॉइंट आर्क, मतलब तीन जगह हमें क्लिक करना पड़ेगा इसमें, तो उस हिसाब से इसमें क्या है आर्क बनेगा हमारा। देखिए जैसे यहाँ पे एक आर्क बना देता हूँ मैं, ठीक है, ये हमारा बन चुका है कुछ इस टाइप से। अब जो नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है हमारा पाई। पाई में देखिए लिख चुका है draw closed arc from centre and two points, ठीक है। जैसे हम इस पाई को लेंगे, हमने इसके सेंटर पे जैसे अज्यूम किया हमने यहाँ पे सेंटर है और एक यहाँ पे हमने पॉइंट ले लिया, और फिर अब देखिए कुछ इस तरीके से पाई बन रहा है, ये इतना हमारा ये पाई बन चुका है। ये थोड़ा सिमिलर है इसके, ठीक है, आर्क से ही सिमिलर है थोड़ा ये। आर्क में भी हमारा कुछ ऐसे ही होता था, एक इधर क्लिक किया, एक इधर क्लिक किया और एक इस तरीके से हमने आर्क बना दिया, ठीक है। तो आज मैंने आपको यहाँ तक टूल्स समझा दिया आपको पाई तक, तो इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करें और छोटी-छोटी वीडियोस रखेंगे ताकि इंटरेस्टिंग भी रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।